अस्सलामुअलैकुम, मैं zulekha arafat Zulekha's kitchen से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा बोनलेस machli biryani. बहुत ही मज़ेदार, झटपट घर पर आसानी से बनता है और बहुत ही लजीज है। मतलब मेरा फिर से मन कर रहा है उसे देखकर फिर से बनाने का। बहुत ही डिलीशियस बनती है। वैसे मैं इसे है ना नारियल की चटनी के साथ, जो हमेशा मैं सी फूड के साथ सर्व करती हूँ, उस चटनी के साथ मैं सर्व कर रही हूँ इस बिरयानी को। आपके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, वहाँ आप चेक कर लीजिएगा, मैंने बनाकर मेरे चैनल पर अपलोड की है। इसी तरीके से मैंने बहुत सारी मच्छी और प्रॉन्स की रेसिपीज मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और जबराट machli ki biryani banate hain. चलिए, वैसे मैंने यहाँ रोहू मच्छी बोनलेस ली है, आप चाहें तो हड्डियों के साथ, बोन्स के साथ भी ले सकते हैं। आप चाहें तो कोई भी तरीके की मच्छी, आपकी मन पसंदीदा मच्छी ले सकते हैं। पापलेट, डाड़ा, रावस, सुरमई। मैं भी पहली टाइम ही ये खा रही थी तो मुझे तो अच्छी लगी टेस्ट में, लेकिन आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ आधा किलो बोनलेस लिया है, अच्छे से मैंने इसके बड़े-बड़े पीस किए हैं, आप आपके हिसाब से पीस कर सकते हैं। दो तीन पानी से धो के थोड़ा सा पैट ड्राई करके एक प्याले में डाल दीजिए इसे। अब इसमें मसाला डाल देते हैं कुछ। तो वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच स्पाइसी वाला लाल मिर्चों का पाउडर। आप चाहें तो दोनों एक ही तरीके का भी डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार डाल दीजिएगा। एक छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी, थोड़ा सा दो तीन टेबलस्पून जितना तेल डाल दीजिए, आधा छोटा चाय का चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार डाल दीजिएगा, दो छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और एक मीडियम साइज के नींबू को पूरी तरीके से निचोड़ लीजिए, बीजे फेंक दीजिएगा और इसे दाल सारी चीज़ों को डालकर बहुत अच्छे से मिक्स करके आधे पौने घंटे तक मैरिनेट करने रख दीजिए। अगर आपके पास ज़्यादा समय है तो आधे पौने घंटे के लिए रखिए, लेकिन कम टाइम है तो पंद्रह बीस मिनट के लिए एटलीस्ट मैरिनेट करने रख दीजिएगा और ढककर फ्रिज में रखिएगा। वैसे मैंने यहाँ चार सौ ग्राम बासमती चावल लिए हैं, आप चाहें तो पाँच सौ ग्राम भी ले सकते हैं। अच्छा, इक्वल रख सकते हैं दोनों की क्वांटिटी, यानी कि मच्छी की और अपने चावलों की। ये बासमती चावल है, मैंने आधे पौने घंटे पहले इसे भिगा के रख दिया था। फिर पानी के अंदर ज़्यादा नमक डाल दिया अच्छे से, थोड़े से गरम मसाले डाले और यानी कि स्पेशली तो मैंने वो बहुत डाले हैं, हरी इलायची, तीन चार हरी इलायची डाली, थोड़ा सा ज़ीरा डाला, थोड़ी सी कोथमीर डालकर इसे अच्छे से उबाल लिया। एक कनी रहे तक इसे चावलों को उबल गए तो मैंने इन्हें छान लिया और ये मैं इसे साइड पर रख दी हूँ। अब हम आगे की प्रिपरेशन कर लेते हैं।
तकरीबन आधा पौना घंटा हो चुका है। एक फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए और उसे फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। अच्छा गर्म हो जाए तेल तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये जो हमारी मैरिनेट करी हुई मच्छी है ये सारी लगा दीजिए। आपकी बोन्स के साथ भी हो तो भी आप लगा दीजिए इसी तरीके से, मेरी विदाउट बोन्स है तो भी मैं लगा रही हूँ। अच्छा, आप जब लगा दें तो मेरे आप माशाल्लाह देख सकते हैं फ्राई पैन बहुत ही बढ़िया सा बड़ा है तो मेरी सारी मच्छी आ जाएगी। अगर आपकी नहीं आए तो एक दूसरे में एकदम चिटकाइएगा मत, दो तीन बैचेस में फ्राई कर लीजिएगा। चलिए मैंने सारी मच्छी लगा दी है। अब एक से दो मिनट तक इन्हें फास्ट आंच पर फ्राई होने दीजिए। जो जब डेढ़ से दो मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और पीछे का साइड भी डेढ़ दो मिनट तक पका लीजिए। हमारा मेन मकसद यहाँ पकाने का ये है कि ये लाइट गोल्डन ब्राउन बस हुए वहां तक ही हमें दोनों ओर से इसे पकाना है। अब जो आप एक एक दो दो मिनट जो एक एक साइड से पका रहे हो, तकरीबन तीन चार मिनट में तो आराम से मच्छी अस्सी नाइन्टी परसेंट पक जाती है। बाकी का जो बचेगा हम उसे जो चावलों के दम पे डालेंगे हमारी बिरयानी के लिए, तब पक जाएगी। तो चलिए मैंने इसी तरीके से सारी मच्छी निकाल ली है। जैसे आप देख सकते हैं दोनों ओर से लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। और इसी तरीके से आप भी बैचेस में फ्राई कर लीजिए। और ये आप देख सकते हैं क्या बढ़िया सी मज़ेदार सी और फ्लेवरफुल मच्छी हुई है। इसका टेस्ट ऐसा फ्राई करने से हमारी बिरयानी के अंदर बढ़िया सा टेस्ट आएगा माशाल्लाह। तो चलिए मैं ये हमारी मच्छी के पीसेस को साइड पर रख देती हूँ। अब एक कढ़ाई है जिसमें भी आप मसाला बघारना चाहते हैं, उसमें ये जो तेल आपने जिसमें मच्छी को फ्राई किया वो सारा डाल दीजिए। आप चाहें तो बेशक छान कर डाल सकते हैं, मैंने छान कर नहीं डाला है। अच्छा, इसमें जो साइड पर है ना, मुझे थोड़े बहुत मसाले लगे हुए मिले थे ये जो फ्राई पैन के अंदर, तो मैंने इन्हें ये देखिए प्याले में निकाल कर साइड पर रख दिया है। इसे मैं आगे जाके इस्तेमाल करूँगी। अब यही तेल के अंदर डाल दीजिए दो काली मिर्च, एक लौंग, दो तेज पत्ता, एक डांडी दालचीनी की, दो हरी इलायची और आधा छोटा चाय का चम्मच साबुत जीरा डालकर बहुत अच्छा गर्म तेल में तड़तड़ा जाने दीजिए। जब तड़तड़ा जाए तो दो मीडियम साइज की प्याज को स्लाइस कर कर डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई कीजिए जब तक हल्का सा लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू ही हो, बस प्याज होना शुरू ही हुए वहां पर एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और उसे भी बहुत अच्छे से भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक कच्चेपन की खुशबू नहीं चले जाती। तब भून ले तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटरों की छील निकाल ली है और इसे बारीक बारीक काट कर डाल दिया और दो मीडियम साइज़ के टमाटरों का पेस्ट बनाकर मैंने साइड पर रखा है, मैं वो भी अभी डाल देती हूँ और वो भी डाल दीजिए साथ में। तो दो मीडियम साइज़ के टमाटरों का पेस्ट बनाया और दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को मैंने काट कर डाला है। आप चाहें तो चारों काट कर डाल सकते हैं, आप चाहें तो चारों पीस कर डाल सकते हैं, पर मैंने दोनों तरीके से डाला है। हाँ, एक बार चला लीजिए। अब डाल दीजिए आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच स्पाइसी वाला लाल मिर्च पाउडर और एक छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
आधा या पौना छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दीजिए। मैंने आधा छोटा चाय का चम्मच डाला है। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे थोड़ा सा भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता। जब तेल छूटने लगे तो आप यहाँ पर मैं डाल देती हूँ मिक्सर जार के अंदर पानी वन फोर्थ कप जितना डाला है और इसमें चला कर इसमें डाल दीजिए। मिक्स कर लीजिए एक बार और स्लो आंच करके इसे ढक कर तब तक पकने दीजिए जब तक तेल नहीं छूट जाता। चलिए मसाला अच्छा भून चुका है, बट अभी भी मुझे थोड़े-थोड़े टमाटर दिख रहे हैं, तो अभी भी टमाटर हुए नहीं हैं। मैं स्पैचुला की मदद से इस तरीके से प्रेस कर देती हूँ। फिर से मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ, वन फोर्थ कप से थोड़ा ज़्यादा डाला है मैंने इस बार, और इसे फिर से डालकर स्लो आंच पर ढककर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक फिर से तेल नहीं छूट जाता तब तक। चलिए फिर से मसाला भून चुका है, आप देख सकते हैं मैंने दूसरी बार मसाला भुना है, दो बार किया है। बढ़िया सा मसाला भून चुका है। तो अब यहाँ मैं डाल देती हूँ आधा कप पानी। आप चाहें तो फास्ट आंच पर रखें, मैंने मीडियम आंच रखा है, आप मीडियम आंच भी रख सकते हैं। इसे एक बार चला लीजिए। नमक एडजस्ट करना चाहें तो नमक बेशक एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एक मीडियम साइज़ का नींबू डाल रही हूँ जो कि दो छोटे चाय के चम्मच था। इसे डालकर एक बार चला लीजिए। अब इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब हल्का उबाल आ जाए तो ये जो मच्छी फ्राई करी हुई है ये सारी डाल दीजिए। मैं सारी नहीं डाल रही हूँ, मैं आधी डाल रही हूँ। आधी मैं जो बिरयानी की ऊपर वाली लेयर है राइस की उसके ऊपर लगा दूंगी। तो चलिए मैंने आधी डाल दी है। इसे हल्के हाथ से मिक्स कर लीजिए, बहुत ज़्यादा उससे मत मिक्स कीजिएगा, नहीं तो मच्छी टूटने का डर है। अब जो भी तेल थोड़ा सा मुझे दिखा वो भी मैंने थोड़ा डाल दिया प्लेट में से। हल्के हाथ से इसे मिक्स करते जाएं, ज़्यादा बहुत ज़ोर से मत मिक्स कीजिएगा, नहीं तो टूट जाएगी मच्छी। और ये जो साइड पर मसाला मैंने रखा था फ्राइंग का, मैंने आपको दिखाया था, मैंने निकाल लिया था, वो भी डालकर मैं इसे हल्के हाथ से चला लेती हूँ। बस दो ढाई मिनट पका लीजिए, उसके बाद चूल्हा कर दीजिएगा बंद। अच्छा, एंड मोमेंट पे मैंने थोड़ा सा प्लान <laughs> चेंज कर दिया है कि मैं ये जो मसाले वाली मच्छी है उसको भी थोड़ा सा नितार नितार के निकाल कर साइड पर रख देती हूँ, क्योंकि क्या है ना, कभी वक्त वो मच्छी मतलब चावल जब हम ऊपर नीचे करते हैं तो टूटने का डर रहता है, इसके लिए मैंने निकाल लिया। लेकिन हाँ, आधी पकानी ज़रूरी है आपकी मसाले के अंदर, क्योंकि वो फ्लेवर आना चाहिए ना मच्छी के अंदर मसाले का और मसाले के अंदर मच्छी का। तो एटलीस्ट मैंने आधी मच्छी पकाई, आप चाहें तो पूरी मच्छी मसाले के अंदर डाल दीजिए, जब मसाला बन जाए तो सारी निकाल लीजिएगा। आप दोनों ही वे कर सकते हैं, लेकिन मसाले के अंदर मच्छी पकाना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप आधी पकाएं या सारी पका लें। चलिए बिरयानी को असेंबल कर लेते हैं। मैंने मसाला उस पतीली में से निकाल लिया क्योंकि मुझे इसी में असेंबल करना था। अब नीचे मैंने दो बड़े चम्मच चावलों के डाल दिए। गरम मसाला अगर डिस्टर्बिंग लगता हो तो निकाल लीजिएगा चावलों में से। अच्छा, आप चाहें तो आधे पूरे चावल डाल सकते हैं और आधे बाद में डाल दें, लेकिन मैंने दो बड़े चम्मच डाले हैं, आपने जैसा देखा वो भी आप कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो मसाला है वो सारा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए और जो भी हमारी पतीली के अंदर लगा हुआ है उसे भी पोंछ कर मसाला सारा डालिए और चारों ओर फैला दीजिए इस तरीके से।
अब डाल दीजिए बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया, थोड़े से पुदीने के पत्ते भी डाल दीजिए और थोड़ा सा मैं यहाँ बिरिस्ता मेरे पास रखा हुआ है वो डाल देती हूँ, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। हाँ, बिरिस्ता ये समय डालना मत भूलिएगा, अगर आपके पास ना हो तो पहले से प्रिपेयर करके साइड पर रख दीजिएगा फ्राइड अनियंस को। अच्छा, बाकी के चावल डाल दीजिए बचे हुए बॉईल करे हुए सारे, उसके ऊपर मैं डाल देती हूँ आधा कप पानी, चारों ओर छिड़क दीजिए। यहाँ पर मैंने फूड कलर केसरी वाला पानी में थोड़ा सा घोल कर रखा है, मैं ये भी डाल देती हूँ। अब अगर आपने मेरी तरह मच्छी को सेपरेटली रख लिया था निकाल कर मसाले में से, तो इन्हें इस तरीके से चावलों के ऊपर बिछा दीजिए सारी मच्छियों को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर। और जो मसाला है प्लेट के अंदर लगा हुआ मच्छियों का, वो भी सारा इस तरीके से डाल दीजिए मच्छी के ऊपर। और खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। मेरे पास बिरिस्ता रखा हुआ है, मैं बिरिस्ता भी डाल रही हूँ, प्याज का जो फ्राई करे हुए अनियंस कहते हैं, ये ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट बड़ा बढ़िया आता है। दो तीन टेबल स्पून जितने भरकर असली घी के डाल दीजिए चारों ओर। और मेरे पास पुदीना रखा है, मैं पुदीना भी डाल देती हूँ, आपके पास भी हो तो आप डाल सकते हैं। और अब इसे ढक कर स्लो आंच पर तकरीबन पंद्रह मिनट तक पकने दीजिए। अब मेरी पतीली थोड़ी सी पतली है तो मैंने नीचे पहले गरम कर लिया था तवे को पाँच मिनट फास्ट आंच पर, फिर नीचे तवा रखा, उसके ऊपर ये जो हमारी बिरयानी की पतीली रखी और इसके ऊपर वज़न रख के तकरीबन पंद्रह सोलह मिनट तक दम पर पकने दिया। चलिए सोलह सत्रह मिनट हो चुके हैं। सबसे पहले मैंने चूल्हा कर दिया था बंद और ये जो नीचे तवा है उसे हटा दीजिए और मैं आपको एक बार खोल कर दिखा देती हूँ। बढ़िया सी बिरयानी हमारी माशाल्लाह अच्छी भाप फूटी आप देख सकते हैं। और मैं नीचे चेक कर रही थी कि बिल्कुल भी लगी नहीं है, बल्कि सोलह सत्रह मिनट हो चुके हैं। मैं इसे ढक कर एज it is अभी पंद्रह मिनट रहने देती हूँ, क्योंकि पंद्रह मिनट हम इसके लिए रखते हैं कि जब हम उसी समय चावल निकालते हैं ना तो चावल टूट फूट जाते हैं। पंद्रह मिनट बाद निकालेंगे तो चावल टूटेंगे फूटेंगे नहीं। चलिए अब मैंने मच्छी ऊपर से हटा दी है। सबसे पहले पंद्रह मिनट के बाद मैं यहाँ चावलों को निकाल लेती हूँ, उसके ऊपर ये बढ़िया सी जो मच्छी है उसे लगा देती हूँ और ये बन गई हमारी मज़ेदार सी झबराट सी मच्छी, बोनलेस machli ki biryani. आपने बोन्स के साथ भी बनाई होगी, कोई बात नहीं, बढ़िया सी ही बनेगी तब भी। थोड़ा सा बिरिस्ता ऊपर से डाल दीजिएगा सर्विंग के टाइम पे और बारीक कटी हुई कोथमीर भी डाल दीजिएगा। ये जो बिरिस्ता है, जब आप मसाला बना लेते हैं और जब आप असेंबल करते हैं बिरयानी में, तब भी आप खूब सारा बिरिस्ता डालिएगा, बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। और इस समय भी बिरिस्ता डालकर ही सर्व कीजिएगा। और मैंने यहाँ नारियल की सी फूड की चटनी आती है उसके साथ सर्व की, उसका लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर है। अगर आपके पास बिरिस्ता नहीं है तो घर पर बिरिस्ता बना लीजिएगा। दो तीन प्याज को छील कर पहले प्याज तेल के अंदर डाल दीजिए, अच्छी लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो ड्रेन करके निकाल लीजिएगा। तो ये बन गया आपका बिरिस्ता। उसके बाद उसी तेल को आप फ्राई पैन में डालकर उसके अंदर आप मच्छी वघार लीजिए, मच्छी फ्राई हो जाए तो वही तेल आप ग्रेवी में डाल दीजिए। तो चलिए, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, उससे ज़्यादा अच्छी लगी है तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। स्पाइस हरी मिर्च हो या लाल मिर्च हो, अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।